हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel AK learn more पर। अगर आप सब इस चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। आज का हमारा ये टॉपिक है Notepad के एक एडवांस ट्यूटोरियल के बारे में बताने वाले हैं हम। चलिए अपने Notepad को ओपन कर लेते हैं। जब तक हम Notepad ओपन करते हैं तब तक वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसको मैक्सिमाइज कर देते हैं। अगर हम डेट वाइज डेट रिकॉर्ड को मेंटेन करना चाहते हैं तो हम Notepad से भी कर सकते हैं। आज हम सिखाने वाले हैं आप सभी को कि हम ऑटोमेटिकली डेट वाइज डेट कैसे रिकॉर्ड को मेंटेन कर सकते हैं। उसके लिए आप सभी को करना पड़ेगा और Notepad को ओपन करना पड़ेगा और यहाँ से हमें डॉट एल ओ जी लिखना पड़ेगा, वो भी कैप्स लॉक में ही लिखना पड़ेगा, सबसे ऊपर ही लिखना पड़ेगा इसको। उसके बाद एंटर करके अपना डेटा लिख सकते हैं। उसके बाद इसको सेव कर दीजिए। फाइल को कैसे सेव करते हैं, अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। फाइल पे क्लिक करेंगे और सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम फाइल का नाम दे देते हैं टेक्स्ट, और इसको हम डेस्कटॉप पे ही सेव करेंगे। थोड़ा सा जूम करके दिखा देते हैं इसको और सेव पे क्लिक करेंगे और सेव हो जाएगा। अभी हम इसको क्लोज करते हैं, इसलिए हमने डेस्कटॉप पे सेव किया कि आप सभी को दिखा सकें। अब हम इसको ओपन करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ देख सकते हैं कि हमने कोई डेट मेंशन नहीं की थी, यहाँ पे डेट ऑटोमेटिकली आ चुकी है। और हम जब और कोई भी डेटा बनाएंगे अगर नेक्स्ट डे या उसी दिन, तब हम इसको फिर से सेव करेंगे। तो यहाँ पे अभी जैसा कि यहाँ पे टाइम चेंज हो चुका है, अब हम इसको सेव करते हैं और इसको फिर से क्लोज करते हैं और यहाँ से फिर से इसको ओपन करते हैं। डबल क्लिक करके पी बार ओपन करेंगे, इसको मैक्सिमाइज करते हैं और यहाँ पे देखने को मिल जा रहा है कि टाइम हमारा फिर से आ चुका है। फिर से एक बार ही देख लेते हैं, टाइम आता ही नहीं। सब डॉट एल ओ जी जो लिखा है कैपिटल में, इसी के लॉजिक है। इसको हम सेव करते हैं फिर से। जितनी बार इसको हम ओपन करके सेव करेंगे उतनी बार डेट, अलग-अलग डेट जिस टाइम में हम सेव करेंगे उसी टाइम का डेट यहाँ पे आ जाएगा।
अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर वीडियो में कहीं पे कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप हमें comment box में कमेंट करके बता सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।